बच्चे की उम्र महज सात साल की थी और किडनैपर्स की नज़र बच्चे पर थी और पूरी प्लानिंग के साथ किडनैपर्स ने बच्चे को किडनैप कर लिया। घर वालों को जब जानकारी मिली तो घर में कोहराम मच गया। बच्चा छोटा था और उसे किडनैपर्स अपने साथ ले गए थे। बच्चे के पिता रामाशीष मिश्रा पेशे से इंजीनियर हैं और उत्तर प्रदेश में कार्यरत हैं। गुरुवार को जब बच्चे के पिता अपनी पत्नी के साथ बाजार जा रहे थे तो उन्होंने अपने किराएदार को बच्चे की देखरेख का जिम्मा सौंपा था। आधे घंटे बाद जब रामाशीष मिश्रा अपने पत्नी के साथ लौटे तो उनका बच्चा नहीं मिला। जब उन्होंने बच्चे की तलाश शुरू की और किराएदार की पत्नी से पूछा तो उन्होंने बताया कि उनकी आंख लग गई थी और इसी दौरान बच्चा कहीं निकल गया है। इतना किराएदार की पत्नी ने जरूर बताया कि उनका बच्चा उनकी मोबाइल भी साथ ले गया है। इतना सुनते ही रामाशीष मिश्रा के हाथ पांव फूल गए। वे बच्चे की तलाश करने लगे, पर बच्चे का कहीं कोई पता नहीं चल रहा था। इस बीच शाम ढलने लगी थी कि बच्चे की मां के मोबाइल पर एक कॉल आया और बच्चे के बदले 50 लाख की फिरौती का डिमांड किया गया। इस फोन कॉल ने रामाशीष मिश्रा को बेदम कर दिया और वे तत्काल पुलिस स्टेशन पहुंच गए और बच्चे की किडनैपिंग से लेकर फोन कॉल तक की पूरी जानकारी पुलिस वालों को दी। दरअसल ये पूरी घटना बक्सर में घटी थी। बक्सर एसपी नीरज कुमार सिंह तक जैसे ही यह खबर पहुंची वे हैरान रह गए, क्योंकि बिहार में किडनैपिंग के मामले लगभग नहीं के बराबर थे और ऐसे में बच्चे का किडनैपिंग कर 50 लाख की फिरौती की बात सुनकर उन्होंने तत्काल पुलिस अधिकारी गोरख राम के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया और इस टीम में इलाके के थानेदार के साथ ही डीआई टीम को भी शामिल किया। पुलिस टीम के गठन के तत्काल बाद पुलिस ने सबसे पहले किराएदार से पूछताछ शुरू की। पहले तो किराएदार ने कुछ भी बताने से मना कर दिया, पर जब पुलिस टीम ने कड़ाई से पूछताछ की तो मामला सामने आ गया कि इस किडनैपिंग में किराएदार की भूमिका थी और उसी ने अपने भाई और उसके दोस्त से इस किडनैपिंग को अंजाम दिया था। आपको बता दें कि यह किडनैपिंग बक्सर के इटारही बाजार से किया गया था। अपहृत बच्चे के पिता रामाशीष मिश्रा इटारही के रहने वाले हैं। वो पेशे से इंजीनियर हैं। रामाशीष मिश्रा ने पुलिस को बताया कि वे पत्नी के साथ बैंक गए थे 20 मिनट के लिए। उन्होंने किराएदार को बच्चे की देखरेख की जिम्मेदारी दी थी। इसी बीच बच्चे का किडनैपिंग हो गया।
एसपी नीरज कुमार सिंह के निर्देश पर पुलिस उपाधीक्षक गोरखराम, थानाध्यक्ष राहुल कुमार और डीआईयू की टीम ने जब किराएदार से सख्ती से पूछताछ की तो पूरा मामला साफ हो गया और पाँच घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद बच्चे को बरामद करते हुए दो अपहरणकर्ता को गिरफ्तार कर लिया गया। बच्चे की बरामदगी के बाद एसपी नीरज कुमार सिंह ने मीडिया को बताया कि सात वर्षीय बच्चे लाडू गोपाल का किराएदार ने ही साजिश रचकर किडनैप करा दिया था। बक्सर एसपी नीरज कुमार सिंह ने बताया कि किराएदार को पता था कि बच्चे के पिता रामाशीष मिश्रा के पास पैसे की कोई कमी नहीं है और जमीन बेचने के बाद उनके पास काफ़ी पैसा आया है और रामाशीष मिश्रा बच्चे की सकुशल बरामदगी के लिए 50 लाख आसानी से दे देंगे। लेकिन जब गिरफ्तारी हुई तो बच्चे की बरामदगी भी हो गई और एक अपराधी जो इस घटना में शामिल था उसकी गिरफ्तारी की कोशिश जारी है क्योंकि वो फरार हो गया है। लेकिन जब गिरफ्तारी हुई तो बच्चे की बरामदगी हो गई और एक अपराधी जो इस घटना में शामिल था वह फरार हो गया। उसकी गिरफ्तारी की कोशिश जारी है।
कल शाम के समय में हम लोगों को सूचना मिली कि एक छोटे बच्चे का अपहरण कर लिया गया है और फिरौती हेतु जो है उससे परिजन के द्वारा पचास लाख की रकम की मांग की गई थी। ये काफ़ी जो है कि सेंसिटिव मामला हुआ था क्योंकि फिरौती हेतु किडनैपिंग लगभग समाप्त है, लेकिन अचानक से इस घटना का प्रतिवेदन होने, घटना घटित होने से ये सब लोग सकेते में आ गए और इसके लिए तुरंत गोरख राम साहब के नेतृत्व में एक टीम बनाया जिसमें डीआईयू के सारे हमारे सदस्य थे और लगातार अनुश्रवण इस कांड का किया जाने लगा। संजोग से जो लड़का था उसके पास एक मोबाइल था, उस मोबाइल से ही रैंसम का डिमांड किया गया था। जब उस मोबाइल के आधार पर अनुसंधान प्रारंभ किया गया तो मोबाइल उनके किराएदार, जो इनके लड़के के पिताजी के घर में जो किराएदार थे, उन्हीं का मोबाइल था। जब इस संबंध में पूछताछ किया गया तो किराएदार के द्वारा बताया गया कि इनकी पत्नी जो है कि सो रही थी, लड़का खेलते खेलते उस मोबाइल को लेकर चला गया है और जब मोबाइल बाहर लेकर गया उसी समय जो अपहरणकर्ता थे उस लड़के का अपहरण कर लिया। लेकिन इसके बाद जब दो तीन घंटे के बाद जब उसके पुनः जो है कि अनुश्रवण किया गया तकनीकी रूप से, तो वहाँ पर उनकी गलती पकड़ी गई और उनसे दबाव देकर पूछा गया तो उन्होंने इसमें अपनी संलिप्तता स्वीकार की कि अपने गांव जो बगल में गाजीपुर के रहने वाले थे और इनके किराएदार थे, अपने भाई और अपने भाई के एक दोस्त को लाकर इस बच्चे के अपहरण का योजना इन लोगों के द्वारा बनाया गया था, क्योंकि उनको मालूम था कि बच्चे के पिता इंजीनियर हैं और यूपी में काम करते हैं और हाल फिलहाल में जैसे कि अनुसंधान के में बातें सामने आई है कि उनके द्वारा कोई ज़मीन भी बेचा गया है। जब बच्चे की माता और पिता उस दिन कुछ बाज़ार में सामान लेने के लिए गए और इन लोगों ने मौका का फ़ायदा उठाकर उस बच्चे का अपहरण कर लिया। तो इसमें अब तक दो व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है और जिस मोबाइल से अपहरण छोड़ने के लिए फिरौती के रकम की डिमांड किया गया था, उस मोबाइल को भी बरामद कर लिया गया है। एक व्यक्ति इसमें से जो फिरार हैं, जिनकी गिरफ्तारी अभी वांछित है, उनके लिए हम लोग प्रयासरत हैं।
बहरहाल, पाँच घंटे में अपहृत बच्चे की बरामदगी के बाद पुलिस को शाबाशी मिलनी शुरू हुई और लोग सचेत भी हो गए कि पैसे की लालच में एक किराएदार कैसे अपहरणकर्ता बन गया, जिसने हाउस ओनर से ही अपराध की शुरुआत कर दी और उसके बच्चे का किडनैप कर लिया। khulasa के लिए बक्सर से अजय राय की ये खास रिपोर्ट।